वेलकम बच्चों, मैं आपकी Teacher Anita. तो आपकी छुट्टियां ख़त्म हो गई हैं और अब आपका दूसरा सत्र शुरू होता है। और दूसरे सत्र में जो आपको पहला लेसन पढ़ना है वो पहला पाठ है धडा पंद्रह Nadiche Gane. नदी मतलब आपको पता है, नदी यानी रिवर, नदी आपको मालूम है, गाने यानी गीत। तो न, इस, इस जो पाठ में हमें क्या पढ़ना है, Nadiche Gane यानी नदी के गीत पढ़ना है। नदी के ऊपर गीत बनाया गया है, वो गीत हमें पढ़ना है, ठीक है। ऐका वाचा, सुनो और इसे पढ़ो। तो आगे इसका पूरा कविता दी गई है, आपको इस पूरी कविता को मैं आपको समझाऊंगी और इसका अर्थ बताऊंगी। देखो बच्चों, पहले मैं इस कविता को आपको एक गीत रूप में गाकर बताऊंगी, फिर इसके बाद में पूरी कविता का मैं अर्थ बताने वाली हूँ। तो देखो आप, दरी दरीतून वना वनातून झुळझुळ मी वाहत येते, मी मंजूळ गाणे गाते, मी पुढेच धावत जाते. वसली गावे तीरावरती, त्यांना भेटून जाते पुढती, लता वृक्ष किती काठावरती, भूमीतून जे मजला भेटती. फुलवेली मज सुमने देती, कुठे लवाळी खेळत बसती, कुठे आम्रतरू माझ्यावरती, शीतल आपुली छाया धरती. पाणी पिऊनी पक्षी जाती, घट भरुनी कोणी कोणी जल नेती, गुरे वासरे जवळी येती, मुले खेळती लाटावरती. मी कोणाची मी सर्वांची, बांधुनी मज नेणाऱ्यांची, जेथे जाईन तेथे फुलवीन बाग मनोहर आनंदाची. और इस कविता को किसने लिखा है? वी म कुलकर्णी ने। अब हर एक स्टैंजा का, हर एक जो कविता के एक एक चार चार लाइन है उसका हम पढ़ेंगे और उसका हम अर्थ समझेंगे, ठीक हो। आप देखो बगल में ही आपका इसके सीनरी दी गई है, दृश्य दिया गया है। नदी है, पहाड़ियों के बीच से बहकर ये नदी जा रही है और इसी के ऊपर ये गीत लिखा गया है, ठीक है। दरी दरीतून वना वनातून, दरी को हिंदी में क्या कहते हैं? घाटी।
जो पहाड़ों के बीच में, देखो ये पहाड़ियों के बीच की जो जगह होती है, इसको हम घाटी यानी दरी कहते हैं। नदियाँ जो होती हैं पहाड़ों से बहकर ही नीचे आती हैं, ठीक है। वहाँ पर बर्फ़ पिघलती है, फिर वो पिघलने के बाद में पानी बन जाती है और नदी का रूप लेकर नीचे आती है। तो दो पहाड़ियों के बीच की जो जगह है उसको दरी यानी घाटी कहा जाता है। वना वनातून, वन यानी जंगल। ये देखो पहाड़ियों पे पूरे जंगल ही होते हैं, पेड़ पौधे बहुत सारे होते हैं। झुड़झुड़ मी वाहत येते, मी मंजुड़ गाने गाते। झुड़झुड़ यानी जब पानी बहता है, नदी का पानी जब बहता है एक हल्का सा आवाज़ करता है, झुड़झुड़ की आवाज़ करता है, ठीक है। तो वो क्या कह रहे हैं, झुड़झुड़ मी वाहत येते, मैं नदी क्या करी है, मैं बहते हुए झुड़झुड़ की आवाज़ करते हुए धीरे धीरे बहते हुए नीचे आती हूँ। मी मंजुड़ गाने गाते, मी यानी मैं, मंजुड़ मतलब मीठा, मैं मीठा गाना गाती हूँ। अब क्या सच में गाना गाती है क्या नदी? नहीं, नदी जब बहती है तो एक खलखल की आवाज़ आती है। तो कवि ने उसकी आवाज़ को क्या समझा है, एक गीत की रूप दिया है कि नदी गाना गा रही है। मी पुढेच धावत जाते, मी पुढेच, पुढेच मतलब पुढे यानी आगे। देखो मैंने शब्दों के अर्थ लिख लिया है, आपको न समझ में आए पढ़ते समय तो यहाँ पर अर्थ आप देख लेना। धावत जाते, धावत यानी दौड़ते हुए, मैं आगे ही आगे दौड़ते जाती हूँ। कभी आपने देखा है कि नदी रुकी है वहीं पर आराम कर रही है? नदी रुक जाएगी तो आपको पानी कहाँ से मिलेगा? नहीं मिलेगा ना। नदी तो हमेशा चलती रहती है और अंत में जाकर कहाँ मिल जाती है? सागर में मिल जाती है। अब आगे देखो, अगला देखो बच्चों, वसली गावे तीरावरती। वसली मतलब बसी हुई हैं, गावे गांव, तीरावर्ती यानी किनारे, तीर मतलब नदी का तीर, हिंदी में भी तीर कहा जाता है। तो तीर वो एक तीर होता है जो धनुष के साथ बाण तीर होता है, वो तीर नहीं, तीर यानी किनारा। यहाँ की देखो नदी के किनारे गांव कहाँ बसे हुए हैं, आप देखो ध्यान से, नदी बह रही है और गांव नदी के किनारे बसे हुए हैं। तो कभी भी गांव ज़्यादा पुराने समय से चला आया है कि गांव नदी के किनारे किनारे यानी तीर पर इसलिए बसते हैं ताकि उनको खेती करने के लिए पानी मिल सके, पीने के लिए, बाकी उनके जो दिन दैनंदिनी ज़रूरतें हैं, आवश्यकता है पानी की, वो पानी उनको मिल सके आसानी से, कहीं दूर से ना लाना पड़े। इसलिए सुविधा के लिए लोग पहले नदी के किनारे ही गांव बसाते थे, अपने घर बनाते थे, ठीक है। त्यांना भेटून जाते पुढती, और मैं क्या करती हूँ, नदी क्या कर रही है, जो गांव नदी के किनारे बसे हुए हैं, त्यांना मतलब उनको भेटून यानी मिलकर, उनको मिलकर मैं आगे बढ़ती हूँ। लता वृक्ष की काठावरती, और काठ यानी काठ मतलब भी किनारा ही है, देखो यहाँ किनारा। तो वो कहती है कि लता वृक्ष, बहुत सारे वृक्ष यानी पेड़ पौधे, लता यानी लताएं, आपको मालूम है वो उनको स्टेम नहीं होता है, उनके तना नहीं होता है, वो ऐसे ही बढ़ती हैं। तो नदी के किनारे विभिन्न प्रकार के वृक्ष और लता अपने आप ही उगाते हैं।
भूमीतून जे मजला भेटती। और कहती है नदी कि देखो, जब मैं बहती हूँ तो लता और वृक्ष भूमि से जब मैं जाकर मिलती हूँ तो वो सब मुझसे आकर भेंटते हैं, मिलते हैं, मेरे गले मिलते हैं, भेटती यानी मिलती हैं। ठीक है, आगे देखते हैं। फुलवेली मज सुमने देती। वेली यानी बेल, फूल यानी फूल, फूलों की बेल जो होती है मुझ सुमने देती, सुमन यानी फूल। और जो फूलों की बेल होती हैं, लताएं होती हैं, वो जो लताएं होती हैं मुझे क्या देती हैं? फूल देती हैं। कुठे लवाड़ी खेळत बसती, और कहीं कहीं पर मेरे साथ में लवाड़ी खेलती है। लवाड़ी क्या होता है? पानी में, पानी की एक वनस्पति है जो पानी में अपने आप उगाती है, पानी के किनारे किनारे या पानी के अंदर उग जाती है। तो ये क्या कह रही है नदी? नदी कह रही है लवाड़ी यानी ये जो पानी की वनस्पतियां हैं मेरे साथ खेलती हैं, मेरी लहरों के साथ खेलती हैं। कुठे आम्र तरु माझ्यावरती शीतल आपुली छाया धरती। और कहीं क्या होता है, कुठे यानी कहीं आम्र तरु, आम्र यानी आम, तरु यानी पेड़, तो आम का पेड़ जो है माझ्यावरती मेरे ऊपर क्या करती है? शीतल, शीतल यानी ठंडी। देखो यहाँ पर लिखा है अपनी छाया धरती, और पेड़ जो आम का बड़ा सा पेड़ है वो अपनी छाया कहीं कहीं पर मेरे ऊपर अपनी छाया डालती है, मुझे ठंडक देती है। ठीक है। पानी पिउनी पक्षी जाती, घट भरूनी कोणी जल नेती। और पक्षियाँ आती हैं और मेरे किनारे मेरे आ, मेरे पानी को पी कर जाती है, मुझे बहुत अच्छा लगता है। देखो नदी कभी भेदभाव नहीं करती है, नदी का पानी कोई भी ले, प्राणी ले, पक्षी ले, इंसान ले, पेड़ पौधे ले, वो किसी को मना नहीं करती है। पानी पानी पिउनी पक्षी जाती, पक्षी पानी पीकर मेरे किनारे से, मेरे नदी से जाते हैं। घट भरूनी कोणी जल नेती। और औरतें क्या करती हैं, देखो यहाँ पर देखो, घट यानी मटका। देखो औरतें क्या करती हैं, घर की औरतें खाना बनाने के लिए मटका भरकर, घट भरकर लेकर जाती हैं। देखो घट यानी मटका। गुरे वासरे जवड़ी येती, गुरे वासरे यानी जानवर, गुरे मतलब क्या होता है जानवर, वासरे यानी उनके बच्चे, जानवर और उनके बच्चे हमारे किनारे आते हैं। देखो यहाँ पर चित्र में दिखाई दे रहा है ना, किस लिए आते होंगे बताओ आप? पानी पीने के लिए। तो नदी सबको अपना जल देती है। मुले खेड़ती लाटावरती। और ये देखो यहाँ पर नीचे आपको दिखाई देगा क्या कह रही है नदी, बच्चे क्या करते हैं, मेरे लाट मतलब होता है लहर, मेरी लहरों के साथ बच्चे क्या खेलते हैं, मेरे साथ बच्चों लहरों के साथ मेरे खेलते हैं, मुझे बहुत अच्छा लगता है। देखो आगे है मी कोणाची मी सर्वांची। सर्वांची मतलब सभी की, सबकी हूँ मैं, सभी लोगों की, मैं किसी एक की नहीं है, मुझे कोई बांध के नहीं रख सकता है। मैं बहते जाती हूँ और मेरे नदी के पानी में मेरे किनारे जो आते हैं मैं अपना पानी देती हूँ, मैं सबको अपना जल देती हूँ। बांधून ही मज नेण्याराची, और मैं उनकी भी हूँ जो मुझे बांध कर ले जाए। अब बांध कर कैसे ले जाएंगे? आप कहोगे टीचर पानी कैसे बांध सकते हैं? बांध कर ले जाना मतलब इस तरह से मटके में भर लेना, भर कर ले जा सकते हो आप। तो मुझे बांध कर जो ले जाएगा मैं उसकी हो जाऊंगी। जेथे जाऊन तेथे फुलवीन, जेथे जाईन तेथे फुलवीन, जहाँ जाऊंगी वहाँ पर फुलाती हूँ मैं। फुल, फुलवीन माने फुलाना। हाँ, बाग मनोहर आनंदाची, क्या फुलाती हूँ मैं? मनोहर यानी मनमोहक, बाग यानी बगीचा, बगीचों को मैं हरा भरा करती हूँ, उसमें फूल आते हैं। देखो पेड़ पौधे, इंसान, जानवर, पक्षी सभी को जीवित रहने के लिए, फलने बढ़ने के लिए क्या चाहिए? पानी चाहिए। अगर बगीचे में आप पानी नहीं डालोगे तो पौधा मर जाएगा, न फूल आएंगे न फल आएंगे। तो ये क्या कहती है नदी कि मैं जाती हूँ बगीचे में और उसको हरा भरा बना देती हूँ, उसमें फूल आने लगता है। मन बाग मनोहर आनंदाची, और इसी मनोहर बाग जो मनमोहक बाग जो होता है वो आनंद यानी खुशी निर्माण करता है। लोग जब देखते हैं, आप फूल पेड़ पौधे देखते हो, आपके आंखों को कितना अच्छा लगता है, बड़ी खुशी लगती है ना। ठीक है, अभी देखो शब्दार्थ है यहाँ पर, शब्दों के अर्थ हैं मंजूळ ऐकायला गोड यानी सुनने में मीठा, तीर यानी काठ, तीर यानी काठ यानी किनारा, लता वेल, हम भी जानते हैं लताएं कहते हैं हम भी, जो उनको स्टेम यानी तना नहीं होता है वो क्या होते हैं? लता होते हैं। वृक्ष झाड़, सुमन झाड़ मतलब वृक्ष, हम भी वृक्ष कहते हैं, पेड़। सुमन फूल, फूल हम भी फूल कहते हैं, हमारा हिंदी में भी फूल कहा जाता है। लवाड़ी पाण्यात किंवा पाण्याजवळ वाढणारी एक वनस्पति, पानी में या क्या पानी के पास में किनारे बढ़ने वाली एक वनस्पति है। आम्रतरु आंब्याचे झाड यानी आम्र यानी आम, तरु यानी पेड़, ठंड यानी ठंडा, छाया सावली, छाँव, छाँव जिसे हम कहते हैं, घट मातीचा घड़ा, माठ या हिंदी में कहते हैं मटका, मनोहर सुंदर। तो मैंने पूरी कविता पढ़ाकर आपको इसका अर्थ समझा दिया, जो यहाँ पर शब्द दिए गए उनका भी अर्थ समझा दिया। अब आपको इस कविता को याद करना है और अपनी बुक में लिखना है। इस पाठ का स्वाध्याय जो मैं अगले वीडियो में आपको दूंगी, ठीक है।